हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका मेंटोर ए के सिंह और सभी ने अपना एडमिट कार्ड निकलवा लिया होगा, यानी कि आज हम बात कर रहे हैं KVS TGT के एग्ज़ाम की। कल से एग्ज़ाम शुरू हो रहे हैं, यानी कि आपके जो एग्ज़ाम शुरू हो रहे हैं कब से शुरू हो रहे हैं? संडे से। और संडे की डेट क्या है? बारह, तेरह और चौदह। सबसे पहली बात, इस बार वैलेंटाइन डे टीजीटी के पेपर का ही है। अगर टीजीटी का पेपर पास हो गया तो अच्छी तरह वैलेंटाइन डे मन जाएगा अगले साल। अगर नहीं पास हुआ तो फिर वही धक्के खाने वाली ज़िंदगी हो जाएगी। तो इसीलिए अपनी तैयारी आपने पूरी कर ली है। मैंने आपको सिलेबस कंप्लीट करा दिया, यानी कि आपका सिलेबस साइको का 10 तारीख तक पूरा कंप्लीट हो गया है। एक एक टॉपिक बाईस टॉपिक, यानी कि 50 वीडियो में आपका पूरा टॉपिक कवर हो चुका है। 50 हो या फिर 47 48 वीडियो हैं मैक्सिमम मान के चलते हैं, इतनी वीडियो हैं, ठीक है। अब आती है बात कि कल जब आपका पेपर है तो आपको क्या-क्या चीज़ किस तरह से करनी है जिससे आप पास हो जाएं, क्या इम्पोर्टेंट है जो चीज़ें आपको देखनी है एग्ज़ाम में। सबसे पहली बात तो जो एसएसटी के बच्चे हैं वो उनका पेपर है सुबह की शिफ्ट में, ठीक है। साइंस वालों का पेपर है शाम की शिफ्ट में, फिर उसके बाद हिंदी इंग्लिश है, इस तरह से है, और फिर उसके बाद मैथ्स है। यानी कि जब 12 तारीख वाले पेपर हैं, अगर वाइस प्रिंसिपल और प्रिंसिपल का जो सुनने में आया है, जो मेरे भी सुनने में आया है कि 2-3 से मैंने पूछा है, तो पेपर का लेवल इस तरह का आ रहा है जिस तरह का एनवीएस और सी टेट का मिक्सचर मान लीजिए, ठीक है। हाँ, ना तो उसे हार्ड कहेंगे ना उसे बिल्कुल ही आसान कहेंगे, मॉडरेट पेपर आ रहा है आपका, ठीक है। और रही बात हमारे एसएसटी के ट्रैक रिकॉर्ड की, तो एसएसटी के ट्रैक रिकॉर्ड में ये है कि कहीं से भी बहुत से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, तो इस चीज़ का ध्यान रखें, खासकर बच्चे एसएसटी वाले। साइंस का सिलेबस, साइंस में बहुत सारी चीज़ें उसी हिसाब से पूछी जाएंगी क्योंकि साइंस में सिलेबस के हिसाब से चला जाता है। तो चलिए अब देखते हैं क्या-क्या चीज़ें इम्पोर्टेंट रहेंगी। सबसे पहली बात, जब हम KVS की बात करते हैं, टीजीटी की बात कर रहे हैं, सबसे पहले तो आप ये देख लीजिए आपके English, Hindi, Hindi, GK slash current और रीजनिंग, कंप्यूटर, पाँच पाँच दस दस दस, ये है आपका कितने नंबर का? चालीस नंबर का।
ठीक है, बच्चे इसमें से चालीस में से मैक्सिमम मान के चलता कंप्यूटर सबको आता है, इतना करा दिया था, रीजनिंग भी हो जाएगी सबकी। करंट में इसमें तुक्के उक्के मार के बच्चे पाँच नंबर ले आएंगे, मतलब यहाँ से बीस नंबर में से बच्चे ग्यारह से बारह नंबर लेके आ जाएंगे। बच्चे इंग्लिश, इंग्लिश जो भाई हिंदी बैकग्राउंड से है, इंग्लिश में सब बच्चे मारेंगे तुक्के चार नंबर कम से कम, यहाँ से तीन से चार नंबर यहाँ से मार लें। हिंदी वाले हिंदी, हिंदी तो अच्छी कर ही देंगे कि उनके सात से आठ नंबर आ जाएंगे। यहाँ पर टेंशन नहीं है, यहाँ पर मैं किसी की टेंशन नहीं मानता कि अब जो पहले था, बहुत सारे बच्चे पता है क्या कर रहे हैं आज की डेट में भी, आज भी करंट देखे जाएंगे, करंट की करंट क्या है, फलाना क्या है, ढिकड़ा क्या है। जब पाँच नंबर का आपका करंट आ रहा है भाई, जीके और करंट दस नंबर के पाँच नंबर का जीके आ जाएगा, मतलब और पाँच नंबर का करंट, तो टोटल दस नंबर के आ जाएंगे। दस नंबर तो आपको अगर हंसते खेलते हुए मानो तो ये आ जाएगा। ठीक है, सबसे बड़ी गलती ये करी है बच्चों ने अभी तक, जो उन्होंने स्मार्ट वर्क किया है उन्होंने ये गलती नहीं की। अब आती है आपकी किस नेक्स्ट पेज पर चलते हैं। तो नेक्स्ट चीज़ है हमारी जो इम्पोर्टेंट है, फोर्टी नंबर की साइको है, यानी कि pedagogy आपकी, ठीक है, और सौ नंबर का सब्जेक्ट है। सबसे ज़्यादा नम-, नंबर हमारे यहीं से खींचे जाएंगे, यानी कि सब्जेक्ट जो है हमारे, रुकिए ये स्क्रीनशॉट खींचा जा रहा है, चलिए ये है सब्जेक्ट, यानी कि सौ नंबर का हमारा ये हो गया एक सौ चालीस नंबर का। अब सब्जेक्ट जिसने भी बेटर करा है, यानी कि सब्जेक्ट में आपको मैंने कहा था एनसीईआरटी, ये सेक्शन मैंने पूरा कवर करा है थ्योरी में, तो आपको इसमें तो कोई दिक्कत होगी नहीं। बचा सब्जेक्ट, आपका सब्जेक्ट में आपका जो एसएसटी वाले हैं वो ये सोच रहे होंगे कि इकोनॉमिक्स भी आएगा, इकोनॉमिक्स में हम कैसे करेंगे भाई। एसएसटी के पेपर में हिस्ट्री, पॉलिटिकल, ठीक है, पोल साइंस, फिर आता है आपका ज्योग्राफी और फिर आता है इकोनॉमिक्स। ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। हिस्ट्री का सेक्शन सबसे ज़्यादा, फिर पॉलिटिकल, फिर इकोनॉमिक्स, फिर ज्योग्राफी, इस तरह आएंगे। तो क्वेश्चन मतलब आपके इस तरह से डिवाइडेड रहेंगे। ये समझ में आ गया। अब आते हैं मेन मुद्दे पर, करना क्या है आपको एग्ज़ाम में। सबसे पहले जो सेक्शन है उन्हीं के हिसाब से लेके चलते हैं कि सेक्शनों को हम बांटते हैं किस तरह से। देखिए आपको इंग्लिश, ठीक है, हिंदी, अगला क्या है जीके और करंट मान लेते हैं, फिर आता है रीजनिंग, फिर आता है क्या कंप्यूटर, फिर आता है आपका साइको और फिर आता है सब्जेक्ट। ये आपके सेक्शन खुलेंगे। कंप्यूटर पे ऑनलाइन बेस्ड पेपर है, तीन घंटे का पेपर है, ठीक है, सबसे पहले आपको हाथ लगाना है इसे, ये है आपका हिंदी। हिंदी को dsssb की तरह नहीं है कि एक बार एक पे सेक्शन करा तो लॉक हो जाएगा, कोई झंझट नहीं है। चाहे पहले पे चल जाओ चाहे आखिरी पे चल जाओ, कोई नहीं, ऊपर स्क्रॉल ऐसे खुलते रह, रहते हैं, उस पर क्लिक करके चले जाना। तो सबसे पहले क्या करना है, हिंदी, हिंदी करनी है सबसे पहले आपको। फिर आना है रीजनिंग पर, यानी कि हिंदी के बाद आना है रीजनिंग पर, फिर आना है कंप्यूटर पर, यहाँ तक हो गए। फिर आपको देखना है रीजनिंग, यहाँ पर इसमें जितने क्वेश्चन हो आपको कर देने हैं। या मान लीजिए आपको अभी लग रहा है कि छः सात क्वेश्चन आपको आ रहे हैं तो सात क्वेश्चन कर देने हैं। इंग्लिश को सबसे आखिरी में लेके चलना, जिनको इंग्लिश नहीं आती है, मेरी बात ध्यान से सुन लो, इंग्लिश को सबसे आखिरी में लेके चलना। यहाँ तक हो गए। फिर आना अपने साइको पर। जब आप साइको कर लो, ठीक है, साइको पूरे के पूरे चालीस क्वेश्चन कर लोगे, तब जाना इंग्लिश पर। इंग्लिश पे दस क्वेश्चन करना, या फिर जितने भी क्वेश्चन आए, पाँच आए छः आए, क्वेश्चन कर लेना। कर लिए, फिर अपना ये आपका इतना जो टाइम है वो एक घंटा पी जाएगा, यानी कि एक घंटा मैं मान के चलता हूँ, एक घंटा सवा एक पॉइंट, एक घंटा दस मिनट, एक घंटा बीस मिनट तक पी लेगा ये ख़त्म। तो फिर आप अपना सब्जेक्ट पे लगाना अब जोर, सारा सब्जेक्ट पर जोर लगाना। और सब्जेक्ट में भी दस मिनट जब आपको वहाँ पर सीबीटी में टाइमर चलता रहता है उल्टा, दस मिनट दिखाई दे तो दस मिनट में आपको जो ये तीन क्वेश्चन और ये क्वेश्चन दिख रहे हैं उनको पूरा करना। समझ में आ गई बात? नहीं समझ में आया फिर दोबारा, सबसे पहले हिंदी लेके चलनी है, फिर रीजनिंग, फिर कंप्यूटर, फिर जी के करंट मतलब करंट पे आना है, फिर उसके बाद साइको, साइको के बाद इंग्लिश, इंग्लिश के बाद सब्जेक्ट पे आना है। इस तरह से हमें सारे चीज़ें लेके चलनी है। अब आती है कि टिप, ये तो आपको समझ में आ गई। अब आप कोई भी क्वेश्चन में फंस जाएं तो आप करोगे क्या? देखो साइको वाली जो चीज़ें हैं, साइको और सब्जेक्ट, अगर आप फंस जाते हो किसी क्वेश्चन में, खुदा ना खास्ता फंस जाते हो और आपको क्वेश्चन याद नहीं आ रहा, भाई तुक्के तो मारे जाते हैं, हर पेपर में तुक्के मारे जाते हैं। अगर कोई ये कह दे कि मैं तुक्के नहीं मारता या फिर किस तरह नहीं मारता, तो वो कोरा झूठ बोल रहा है, ठीक है। पहली बात, कोरा झूठ बोल रहा है, कोरा, जिसे कोरा झूठ बोलते हैं। अब करना क्या है साइको में और सब्जेक्ट में, आपको सब्जेक्ट में और साइको में पहले क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना है। पहले तो ये तो ध्यान रखना नहीं वाले क्वेश्चन की, ठीक है, दोनों में सब्जेक्ट और इसमें भी साइको में नहीं वाले क्वेश्चन पे ध्यान देना है। जहाँ पर नहीं मिले उसे भाई पेपर तो मिलेगा ही, आप लिखते चल जाना।
जिससे आपको पता चल जाए कि नए वाले क्वेश्चन कितने आए हैं। एक बार को जैसे कि मान लीजिए फोर्टी एटवें नंबर पे क्वेश्चन नहीं का है तो फोर्टी एट लिख देना, लिख दिए। इस तरह से आपको पता भी चल जाएगा और जब पाँच दस मिनट पहले एक बार चेक होगा तो आपको उसमें भी पता चल जाएगा। ठीक है, ये हो गई नई वाले क्वेश्चन का ध्यान रखना खासकर। फिर दूसरी बात आती है, आपको जो क्वेश्चन नहीं आए उसके ऑप्शन देखना। ऑप्शन में जो भी सबसे बड़ा ऑप्शन मिले उसे चुनना। यानी कि अगर मान लीजिए कोई एक क्वेश्चन लेके चलते हैं, चलिए एक मिनट मैं आपको क्वेश्चन दिखाता हूँ कोई भी। देखिए ये है पेपर कौन सा जो अभी हमने करे हैं, यानी कि KVS के ओल्ड पेपर है। ये क्वेश्चन है 43 देके चलते हैं। डाल्टन योजना नामक शिक्षण विधि का शैक्षणिक साहित्य में एक सफल प्रयोग के रूप में वर्णन किया जाता है। यह डैश के संबंधित है। कितनी लेंथ है इसकी? एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात चौदह, सात और सात चौदह और चौदह चौदह अट्ठाईस। ठीक है, बी में कितने? एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात है, सात और सात चौदह, चौदह और चौदह थर्टी एट और फिर दो तीस, ये हो गया तीस। ठीक है, अब लेके चलते हैं नीचे वाले में एक दो तीन, मतलब सात और सात चौदह, चौदह और पाँच मान के चलते हैं हम बीस मान लेते हैं, ये हो गया बीस। और लास्ट वाले में अगर लेके चलूँ तो कितना आ गया? सात और सात चौदह, चौदह और चार, मतलब यहाँ पर अट्ठाईस की जगह पच्चीस। अब पहले वाले में अट्ठाईस थे, ठीक है, दूसरे वाले में तीस था, इसमें कितना था सात इक्कीस, और यहाँ पर फिर वही पच्चीस आ गया। और आंसर क्या दिख रहा है आपको? बी। यानी कि मेरा कहना ये है, अगर बिल्कुल भी कोई क्वेश्चन समझ में नहीं आ रहा और तुक्के मारने वाली सिचुएशन आ चुकी है आपके पास, तो तुक्का मारना लंबे क्वेश्चन के आंसर पर, यानी कि ऑप्शन जो लंबा हो उस पर मारना तुक्का। ठीक है, अब चलिए एक और पे लेके चलते हैं, आपको एक और चीज़ दिखाता हूँ मैं। ये आ रहा है कक्षा में प्रभावी तरीके से अनुशासन किस प्रकार बनाए रखने के बाद। अब अनुशासन का कोई क्वेश्चन आपको एक भी अक्सर नहीं आता अनुशासन का। फिर वही फॉर्मूला लेके चलेंगे हम, एक दो तीन चार, और यहाँ पर मतलब दस इसमें आ गए, दस हो गए। इसमें कितने हैं? एक दो तीन चार पाँच, मतलब ये हो गया तेरह चौदह, तेरह के आसपास है। ये कितने हैं? पाँच छः, और इसमें तो कुछ है ही नहीं। तो इसका आंसर क्या है? बी है कि नहीं है? ठीक है, दो चीज़ समझ गए, लंबे क्वेश्चन, यानी कि अब चलते हैं अपने उस पर दोबारा।
क्या बता रहा था मैं, लंबे क्वेश्चन के ऑप्शन, यानी कि ऑप्शन जो है लॉन्ग वाले, ठीक है, जो बड़ा है ऑप्शन उस पर ध्यान देना। और फिर जब इससे भी आपकी बात ना बने, यानी कि आपको अब भी डर लग रहा है और अब बचे हैं पाँच मिनट, देखिए यानी कि आपके पास बचे हैं कितने, आपके पास बचे हैं पाँच मिनट, ठीक है। कभी-कभी ऐसा भी हो जाता है, सिचुएशन इस तरह की भी आ जाती है, आपके पास बचे हैं पाँच मिनट और आपके क्वेश्चन बच रहे हैं, क्वेश्चन कितने बच रहे हैं, बीस। अब ऐसा तो है नहीं कि आप पढ़ोगे सारे क्वेश्चन, क्वेश्चन पढ़ने की सिचुएशन तो होगी नहीं। आपको क्या करना है, सारे क्वेश्चनों पर बी लगा देना आंसर, यानी कि हर क्वेश्चन का ऑप्शन चुनना है बी, ठीक है। यहाँ पर लंबे वाला और यहाँ पर बी। बीस क्वेश्चन बचे हैं, पाँच मिनट बचे हैं। कोई आप अगर एक एक क्वेश्चन पढ़ने बैठोगे तो पाँच क्वेश्चन ही पढ़ पाओगे, एक मिनट में मैं मान के चलता हूँ एक क्वेश्चन खत्म होता है, ठीक है। अच्छा पढ़ने वाला हो गया चालीस सेकंड में पढ़ता है क्वेश्चन, पर KVS है, एनवीएस है, इस तरह में लंबे क्वेश्चन आते हैं, खतरनाक वाले क्वेश्चन आते हैं। तो यहाँ पर क्या करना है, बी करना है। दो टिप हो गई आपके पास, यानी कि टिप और ट्रिक्स में आपको ये चीज़ समझ में आ गई क्या करना है। अगर पाँच मिनट बचे हैं, बीस क्वेश्चन मतलब ज़्यादा क्वेश्चन बचे हैं, तो ये करना है, बी लगा देना हर किसी का। लंबे क्वेश्चन के अगर नहीं समझ में आ रहा है, कोई भी आपको अटक रहा है, तो आप लंबे ऑप्शन चुनना। दोनों चीज़ आपको मैंने ट्राई, एक आपको बिल्कुल रियल एक्सपीरियंस दिखा भी दिया है मैंने कि किस तरह से आपको आंसर मिल रहे हैं, कि लंबे क्वेश्चनों के आंसर को पकड़ लेना, ये चीज़ आ गई। फिर आती है अब जो आती है सबसे इम्पोर्टेंट बात, आपको अपना एडमिट कार्ड, एक एडमिट कार्ड, पेन ब्लू या ब्लैक, और वो भी बॉल पेन लेके जाना है, मास्क, एडमिट, एक आईडी, ठीक है, आईडी कार्ड, और पानी के लिए बोतल, वाटर बोतल, ठीक है। ये सामान लेके जाना है, must be admit card, pen, mask और आईडी, ये चार चीज़ तो लेके ही जानी है। कपड़े इस तरह के पहन के जाना जो जैसे कार्गो पैंट है, लड़कों के लिए मैं खास कर कह रहा हूँ, कार्गो पैंट बिल्कुल भी मत पहन के जाना, फॉर्मल पैंट पहन के जाना, जीन्स पैंट पहन के चल जाना, जूते पहन के जाओगे जूते पहन के चल जाना, जिसमें ज़्यादा जेब हो उस तरह की जैकेट भी मत पहन के जाना और उस तरह की पैंट भी मत पहन के जाना, ठीक है। फिर आप इस तरह के अननेसेसरी के ना लगे कि वहाँ पर आपकी डबल चेकिंग हो, कोई भी सामान नहीं लेके जाना है, बेल्ट भी अलाउड नहीं है, बेल्ट उतरवा दी जाएंगी। Pen, admit card, mask, ID proof. अगर बोतल लेके जाना चाहते हो तो बोतल लेके चले जाना, टोपा ओढ़ के मत जाना, ठीक है। ये घर से लगा के जाओ, टोपा वहाँ पे उतार के बैग में रख देना, बेल्ट उतरवा दी जाएगी वो रख देना बैग। पैंट इस तरह के पहन के जाना जो खिसके ना, इसलिए बेल्ट का मैं पहले कह रहा हूँ। जूते पहन के जाओ, कोई दिक्कत नहीं है, जूते आपको कुछ नहीं कहा जाएगा। जैकेट कार्गो, मतलब कार्गो वाली जिसमें बहुत सारी जेब होती है उस तरह की जैकेट मत पहनना। पैंट उस तरह की मत पहनना, फॉर्मल पैंट और फॉर्मल अपनी जैकेट और कपड़े पहन के जाना, ठीक है। ये सब चीज़ों का ध्यान रखना। हाथ में स्मार्ट वॉच जो बच्चे आजकल पहनते हैं वो निकाल के रख जाना, फ़ोन को निकाल के रख जाना और चिल्लरों को भी जेब में मत रखना। एक बार की जगह दो बार पॉकेट चेक कर लेना, ठीक है, क्योंकि ये KVS का मामला पहली बात तो कोई चेक करेगा नहीं, पर अगर अननेसेसरी पकड़ेगा तो ज़िंदगी बर्बाद है पूरी पूरी, ठीक है। आपको दो बार जेब चेक करनी है, पैसे रखने हैं वो भी नोट्स में, ठीक है। और अगर किसी का मतलब सबके पास में ही सेंटर है तो मैं तो ये कहूँगा कि आप घर से ही इन सामानों को लेके जाएं, कैश लेके जाएं, कैश में भी चिल्लर लेके जाएं। चिल्लर किसे कहते हैं? दस दस के नोट, बीस बीस के नोट, उन्हें लेके जाएं। ये पेन ले जाएं अपने, दो पेन डाल के लेके जाएं, एक ब्लू एक ब्लैक बॉल पेन। दो किस लिए कह रहा हूँ, एक खुदा ना खास्ता क्या हो जाए, बंद हो जाए, इंक फेल हो जाए, कुछ भी हो जाए, निब टूट जाए, कुछ भी हो गया, खो जाए, ठीक है। एडमिट कार्ड लेके जाना है, एडमिट कार्ड में आपको वहीं जाके वो पहला पन्ना भर लेना है, ठीक है। आईडी प्रूफ लेके जाना है, मास्क लेके जाना है एंड वाटर बॉटल लेके जानी है। फ़ोन बेल्ट वेल्ट घर पे ही छोड़ के चले जाओ, वो ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि ज़्यादा दूर सेंटर नहीं है, सभी के जहाँ पे भर रखे हैं उन्होंने वहीं पे सेंटर है और पास पास सेंटर है। जिनका दूर सेंटर है भाई वो अपना बैग वैग लेके जाओ, जमा करा देना, पर इन सब चीज़ों का ध्यान रखना। और जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो है यही सब चीज़ें कि आपको admit card, pen, mask, ID, और मैंने बता दिया किस तरह से पेपर करना है। सबसे पहले आपको उठाना क्या है, हिंदी उठानी, यानी कि हिंदी लेके चलनी है। और देखिए पीछे लेके चलते हैं, हिंदी, फिर क्या है रीजनिंग, फिर कंप्यूटर, फिर जीके, फिर उसके बाद साइको, साइको के बाद इंग्लिश, फिर आते हैं सब्जेक्ट पर। यानी कि आपको पूरे तीन घंटे अपने यूटिलाइज करने हैं और तीन घंटे में आपको कितने क्वेश्चन करने हैं, एक सौ अस्सी, यानी कि एक सौ अस्सी मिनट है आपके पास और एक सौ अस्सी ही क्वेश्चन है।
तो इस चीज़ का ध्यान रखना, कोई भी चीज़ समझ में ना आए, कोई भी चीज़ कुछ भी हो, सीधे सीधे चिल्ला कर ये कह देना मेरा कंप्यूटर बंद हो गया। यानी कि अगर आपका कंप्यूटर बंद होता है, आपको कोई चीज़ समझ में ना आती है, आप जो इन्विजिलेटर घूमते रहते हैं उन्हें बुलाकर पूछ लो, पर टाइम वेस्ट बिल्कुल भी मत कर देना कि टाइम वेस्ट करो अपना टाइम, आपका टाइम कीमती है। एक क्वेश्चन एक मिनट के लिए मिल रहा है, यानी कि आपको एक क्वेश्चन एक मिनट से पूरा वेरी कर करता है। ठीक है बच्चों, अगर और भी कोई आपको प्रॉब्लम होती है सेंटर में या कुछ भी दिक्कत होती है तो आप सीधे सीधे इन्विजिलेटर या हेड जो होगा वहाँ से उससे बात कर सकते हैं। पर आप ये गलती मत कर देना जो मैं गलती कह रहा हूँ। एक तो पर्ची वर्ची का कोई सवाल होता ही नहीं है, पहली बात तो कि आप पर्ची लेके जाओ, क्योंकि इस तरह का पेपर है ही। और अगर हो भी, जैसे टिकट हो जाता है बच्चों के, कि टिकट हो जाता है, टिकट भी लेके चल जाए, तो उसे टिकट को बाहर फेंक देना। कैश रखना, कैश में भी दस के नोट, बीस के नोट, इस तरह के नोट रखना, पर्स अलाउड नहीं है, ठीक है। और इन पेपरों का ध्यान रखना और सभी को बेस्ट ऑफ लक, अपना ध्यान रखना, पेपर अच्छी तरह देना। मैं भी आपके साथ पेपर देने जा रहा हूँ, तो उसमें हम देखते हैं कल किस तरह का पेपर आता है। पिछली बार का जो पेपर था, पिछली बार का पेपर अच्छा पेपर था, पिछली बार का पेपर में सही था। इस बार देखते हैं कि KVS क्या करता है, हमारे साथ भी आपके साथ भी। तो चलिए, आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। सभी को बेस्ट ऑफ लक, ठीक है। ध्यान से पेपर देना, रिलैक्स होकर पेपर देना, होपलेस मत होना कभी भी। भाई पेपरों में अगर होपलेस हो गए तो पेपर आधा से ज़्यादा पेपर बेकार हो जाएगा। इसलिए मैं कह रहा हूँ पेपर में होपलेस मत होना, आराम से, बिल्कुल आराम से पेपर देना है आपको। ये सोचिए कि हम घर में ही पेपर दे रहे हैं मॉक टेस्ट की तरह, और मॉक टेस्ट की तरह दे रहे हो पर मॉक टेस्ट के नंबर जुड़ेंगे, ठीक है। अगर ये पेपर, ये कह सोच के चलिए कि ये पेपर नहीं हुआ तो फिर क्या होगा, ये भी सोच के चलना है और रिलैक्स भी होके चलना है, ठीक है। चलिए, थैंक यू.